Hello friends, I am Neema and welcome to my channel cooking with Neema. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यमी और टेस्टी Tandoori Naan recipe. जी हाँ फ्रेंड्स, तंदूरी रोटी की, जिसे हम आज बनाने वाले हैं बिना Oven के ही। बहुत ही यमी और टेस्टी सी ये करारी सी रोटी आप बिना Oven के ही अपने घर में बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि आप इन रोटियों को किसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ, स्पेशली पनीर की सब्ज़ी के साथ अपने ही घर में बना करके इंजॉय कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देख लेते हैं कि ये तंदूरी रोटियां हमने घर में ही कैसे बनाई है। इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है गेहूं की रोटी जो हम हमारे घर में बनाते हैं वही आटा, और यहाँ पर मैंने लिया है दो कप भर कर के आटा। मेज़रमेंट के लिए मैंने यहाँ पर इस कप का यूज़ किया है। अगर आपके पास ये कप नहीं है तो आप घर में किसी भी बर्तन से मेज़रमेंट कर सकते हैं। इसमें मैंने डाला है यहाँ पर एक चम्मच शक्कर, साथ ही डाला है एक चम्मच यहाँ पर बेकिंग पाउडर, और अब डाला है यहाँ पर आधा चम्मच बेकिंग सोडा। ये चम्मच मैंने हमारी किचन में जो यूज़ लेते हैं वही वाली छोटी वाली चम्मच है। और साथ ही मैंने डाला है यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा नमक कर सकते हैं। पहले मैंने सारी ही इन ड्राई चीज़ों को यहाँ पर चम्मच की हेल्प से मिला लिया है ताकि ये सभी चीज़ें अच्छे से इस आटे में मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, आपको आटा वही लेना है जो हमारे घर में हम डेली में रोटी बनाने में यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैंने अब इसमें डाला है आधा कप दही। दही आप फ्रेश ही यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पर दो कप जो मैंने यहाँ पर आटा लिया है उसमें मैंने यहाँ पर आधा कप दही डाला है। पहले हम इस दही को अच्छे से इसमें पूरे आटे में मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इस दही को पूरे आटे में मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे धीरे धीरे करके पानी। पानी आपको नॉर्मल ही लेना है, जैसा हम आटा लगाते हैं रोटी बनाने के लिए उसी तरह का आपको यहाँ पर सॉफ्ट सा डो बनाना है। बट फ्रेंड्स, आपको ये थोड़ा सा सॉफ्ट रखना है। रोटी का जो हम डो लगाते हैं उससे थोड़ा सा हमें इसे सॉफ्ट रखना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब आप देख सकते हैं फाइनली लास्ट में मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून इसमें ऑयल डाला है। जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं अपने घर में वही, ताकि जो हमारा आटा हमने लगाया है ये बिल्कुल डो एकदम से सॉफ्ट हो जाए। तो चारों तरफ से हमने इस पर अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर दिया है। दो चम्मच ऑयल मैं पहले डाल चुकी हूँ और अब हमने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। इस आटे को हम कम से कम फ्रेंड्स 45 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे, ताकि जो हमने इसमें दही और बेकिंग पाउडर वगैरह डाला है उससे हमारा ये आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। ऊपर से मैंने यहाँ पर इस पर हल्का सा ऑयल और लगा दिया है ताकि हमारे इस आटे में बिल्कुल भी ऊपर से परत नहीं आए। और हम इसे ढक कर के रख देंगे कम से कम 45 मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 45 मिनट करीबन हो चुके हैं। आप देख सकते हैं आटा हमारा बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पर फूल भी चुका है और एकदम से बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। यहाँ पर मैं आपको टच करके दिखाऊंगी तो आप देख सकते हैं कि आटा बिल्कुल ऐसा एकदम से फ्लफी होकर के फूल गया और बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो बस एक बार हम इस आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं जैसे मैदा होती है और हम जिससे ब्रेड वगैरह बनाते हैं उस तरह का ये आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने आटे को अच्छे से सेट कर लिया है और अब हम बनाते हैं हम इसकी लोइयाँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो हम रोटी बनाते हैं हमारे घर में सिंपल, उससे मैंने थोड़ी सी बड़ी लोई ली है। ये देखिए, क्योंकि हम यहाँ पर नान को या तंदूरी रोटी जो हम ये बना रहे हैं आटे की, इसको थोड़ा सा मोटा रखेंगे। बिल्कुल जो रोटी हम बनाते हैं उतना पतला नहीं करना है, उससे लिटिल बिट थोड़ा सा मोटा रखना है। तो यहाँ पर मैंने प्लेटफॉर्म पर डाल लिया है थोड़ा सा सूखा आटा ताकि ये चिपके नहीं। और हम इसे पहले हाथ से प्रेस कर लेते हैं और अब मैं इसे यहाँ पर बेलना शुरू कर देती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने बिल्कुल इसको हल्का सा जो हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा रखा है, ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। और अब मैंने यहाँ पर गैस जला करके तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। और आप देख सकते हैं एक साइड पर मैंने यहाँ पर लगा दिया है पानी। आटा जो सूखा लगाया था उसे बिल्कुल हटा दिया है और अच्छे से पानी लगाकर मैंने इस रोटी को एक साइड से अच्छे से गीला कर लिया है। आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही साइड हमें पानी लगाना है फ्रेंड्स, और जिस साइड आप पानी लगाएंगे उस साइड को आपको ऊपर रखना है। और यहाँ पर तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और जिस साइड मैंने पानी लगाया था उस साइड को आपको नीचे की तरफ रखना है। और जैसे ही हम एकदम गरम-गरम तवे पर जब ये रोटी डालेंगे तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फूलने लग जाएगी। तो हल्के हाथों से मैंने यहाँ पर इसको प्रेस कर दिया है और अब हम इसको सेक लेंगे। कम से कम तीन से चार मिनट करीबन हम गैस की फ्लेम को मीडियम करके इस रोटी को अच्छे से सेक लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल हमारी जो ये तंदूरी रोटी है बिल्कुल फूलने लगी है। तो अब मैंने यहाँ पर इस तवे को बिल्कुल उठा लिया है और उल्टी साइड से हम जो रोटी का ऊपर का हिस्सा है उसको डायरेक्ट गैस की लो पर हम इस तरह से सेकेंगे। आपको रोटी को जो चिपक चुकी है तवे पर उसे हटाना बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए कम गैस करके हम इसको उल्टी साइड से गैस की फ्लेम के ऊपर से सेक लेंगे। जब हमें लगेगा चारों तरफ से हमारी रोटी अच्छे से क्रंची हो गई है तब यहाँ पर देखिए मैंने एक चम्मच की हेल्प से बिल्कुल इसको हटा लिया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स नीचे से हमारी रोटी बिल्कुल तंदूरी रोटी की तरह बिल्कुल सिक चुकी है, जैसे कि तंदूर में सिकती है। तो बस इस तरह से यहाँ पर एक एक करके मैंने सारी रोटियों को सेक लिया है। जैसे ही आप पानी लगा करके तवे पर रोटी डालते हैं तो अगर आप हाथ से प्रेस नहीं करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो इस तरह से आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं और कॉटन के कपड़े से आप यहाँ पर हल्के हल्के प्रेस करके इस तरह से रोटी को दबा करके सेक सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी रोटियाँ बिल्कुल तंदूरी रोटियाँ तैयार हो चुकी है। और अब हम लगाएंगे इस पर बिल्कुल मक्खन या बटर जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो। तो इससे इस रोटी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों ही रोटियों पर मक्खन लगा लिया है। ये मक्खन भी मैंने घर में ही तैयार किया हुआ है। इसकी भी वीडियो मैंने अलग से बनाई हुई है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप घर में ही बिल्कुल बहुत ही अच्छा और टेस्टी सा मक्खन कैसे बनाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी तंदूरी रोटी बन करके तैयार है और आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें। मैं आपको यहाँ फोल्ड करके दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं कितनी क्रंची और करारी से हमारी रोटियाँ बन करके तैयार हुई है। आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये रोटी रेस्टोरेंट से लाए हुए नहीं है, घर पर ही बनाई है। ये एकदम से आपको बहुत ही यमी और टेस्टी लगने वाली है। इसको आप स्पेशली पनीर की सब्ज़ी के साथ इंजॉय करें, अपने बच्चों को खिलाएं या अपने मेहमानों को सर्व करें, तो ये बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी, रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साइड में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। और फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस तरह से तंदूरी रोटी और किस किस ने बनाई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye bye.